हेलो दोस्तों, आज के इस खास वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना के बारे में, जिसे आज ही शुरू किया गया है। और ये स्टूडेंट्स के लिए जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे कि यूपीएससी या यूपीएसएसएससी की तैयारी कर रहे हैं या और भी किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए वीडियो बहुत ही खास है। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं किस तरीके से आप इस पोर्टल पर अप्लाई करके फ्री में ऑनलाइन एक तरीके से एक कोचिंग पा सकते हैं। और ये सरकार की तरफ से योजना है, ये कोई प्राइवेट योजना नहीं है, यूपी सरकार की तरफ से योजना है। इसके लिए आपको कोई पैसा नहीं देना होगा। तो इस योजना के बारे में ज़्यादा जानने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। मेरा नाम है भवी और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में आप अपने सवाल या फीडबैक मुझे बता सकते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया, ये योजना आज ही इसका लॉन्च किया गया है, इस पोर्टल का आज ही लॉन्च किया गया है और इसका जो पोर्टल का यूआरएल है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको ज़रूर दे दूंगा। ये तरफ से योजना है, मैं फिर से बता दूं, इसमें आपको कोई पैसा नहीं देना होगा, ये स्टूडेंट्स के लिए है और इसमें अप्लाई करने का प्रोसेस बहुत ही सिंपल है। और एक और ख़ास चीज़, जो इस योजना में आपको ई-लर्निंग यानी कि ऑनलाइन जो पढ़ाया जाएगा, जो कोचिंग दी जाएगी, वो आईपीएस आईएएस लेवल के जो लोग हैं उनके द्वारा जो कंटेंट तैयार किया गया है या उनकी गाइडेंस में आपको दी जाएगी। तो ये ऐसा ही कोई भी आम प्लेटफॉर्म नहीं है, तो अपने आप में बहुत ही एक अच्छी पहल है। अब इस पर अप्लाई करने का प्रोसेस बहुत ही सिंपल है। आपको किस एग्जाम की तैयारी करनी है आपने वो सेलेक्ट करना है, फॉर्म फिल करना है, अपने अकाउंट को वेरीफाई करना है और उसके बाद आपको ईमेल एक आ जाएगा कि किस कब से आपकी क्लासेस शुरू होंगी, कौन से लिंक पर आपको जाना है, ये सारी जानकारी आपको उसमें मिल जाएगी। अगर मैं बात करूं ये योजना कब जा इसकी लास्ट डेट अप्लाई करने की कब है, तो ऐसी सरकार की तरफ से भी कुछ जानकारी नहीं दी गई है कि इसकी लास्ट डेट अप्लाई करने की कब है। लेकिन हाँ, अभी आपके पास काफ़ी समय है, तो इसे आप अभी अप्लाई करें या दो दिन में करें या तीन दिन में करें तो कोई दिक्कत ऐसी नहीं होने वाली। और फर्स्ट भी जो लास्ट डेट है वो बाद में अनाउंस होगी। तो जैसा कि मैंने बताया, इसमें अप्लाई करने के लिए आपको इस लिंक पर जाना है। ये लिंक है abhyuday dot U P dot G O V dot in how to apply dot P H P. यहाँ पर जाने के बाद आपको ये देख सकते हैं, सीधा सीधा प्रोसेस समझाया गया है कि आप कौन से एग्जामिनेशन के लिए तैयारी करना चाहते हैं या किसकी आपको कोचिंग चाहिए। फॉर्म फिल करना है जिसमें आपको अपनी बेसिक जानकारी देनी है, उसके बाद अपना अकाउंट वेरीफाई करना है ओटीपी के माध्यम से या जो भी माध्यम होंगे वो आप देख लेंगे हम आगे चल के। और जैसे ही आपको कंफर्मेशन मिलेगी उसके बाद आपको ऑनलाइन क्लासेस का लिंक मिलना शुरू हो जाएगा। तो अब मैं इस पोर्टल पर आपको रजिस्टर करके भी दिखा देता हूँ। रजिस्टर नाउ पर आप जाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आप एनडीए की तैयारी कर रहे हैं, किसी और कॉम्पिटिटिव एग्जाम की, एनईईटी की, जेई की, सीडीएस की, यूपीएससी की, या जिस भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं आपको उसको सेलेक्ट करना है। एक और खास बात, आप हिंदी में चाहें तो हिंदी में भी इस वेबसाइट को देख सकते हैं। तो अब यहाँ पर हम एक नॉर्मल एक मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर दिखा देता हूँ, एनईटी का या किसी भी एक रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से प्रोसेस काम करता है। यहाँ पर आने के बाद आप इंफॉर्मेशन देनी होगी, एग्जामिनेशन रोल नंबर अगर आपने ऑलरेडी अप्लाई कर दिया है, एड्रेस, आपको ये सारी जानकारी, बेसिक जानकारी है, आपका नाम, ईमेल, ये सारी जानकारी देने के बाद उसके बाद आपको यहाँ सब मैं दिखा देता हूँ।
जैसा कि आपने देखा, यहाँ पर मैंने बेसिक जानकारी अपनी डाली, जिसमें नाम, किस ज़िले से मैं संबंध रखता हूँ, इंटरमीडिएट या मेरी कौन सी अभी क्लास है, अगर मेरे पास कोई एग्जामिनेशन का रोल नंबर है वो मैंने यहाँ पर डाला। ये सारी इन्फॉर्मेशन डालने के बाद नीचे एक सबमिट बटन पर प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं इस तरीके की इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, you are now successfully enrolled. यहाँ पर ये मेरी रजिस्ट्रेशन डिटेल को चेक करके एक कंफर्मेशन ईमेल आएगा। तो जो ईमेल एड्रेस आप यहाँ पर दें वो ध्यान रखिएगा, आपका ईमेल एड्रेस और फ़ोन नंबर बिल्कुल ऐसा होना चाहिए जो आप इस्तेमाल करते हो खुद। कोई भी ऐसे ही ईमेल यहाँ पर मत डालिएगा। जब यहाँ पर ये जानकारी सरकार के पास पहुँच जाएगी, उसके बाद सरकार की तरफ से यानी यूपी सरकार की तरफ भेजी जाएगी, जो भी आपने यहाँ पर एक तरीके से ईमेल एड्रेस दिया होगा उस ईमेल एड्रेस पर। और उसके बाद वहाँ पर ईमेल आने के बाद आपको आगे की जानकारी यानी किस तरीके से किस लिंक पर जाकर या क्या आपकी कोचिंग की, ऑनलाइन कोचिंग की टाइमिंग रहेगी। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, आप भी किसी ऐसे व्यक्ति को अपने घर में, परिवार में, यारी दोस्ती में जानते हैं जो कि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की या सिविल सर्विस की तैयारी कर रहा हो, तो उनके साथ ये लिंक, ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो यहाँ पर आकर अपना रजिस्ट्रेशन करा सके। और सबसे अच्छी चीज़ है, सरकार की तरफ से है, फ्री सर्विस है, कोई आपको चार्ज नहीं देना और आपको बहुत ही अच्छे एक तरीके से कंटेंट यहाँ पर मिलेगा जो कि I A S, I P S अफसर्स की गाइडलाइन में यहाँ पर तैयार किया गया है, उनके द्वारा इसे डिलीवर किया जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके ज़रूर काम आएगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।